नमस्कार दोस्तों, Inox Wind के शेयर में आज के ट्रेडिंग सेशन में 0.96 ऑलमोस्ट एक परसेंट के क्लियर आपको तेजी देखने को मिल रहा है। तो उसी के साथ आप देख सकते हो एक डोजी कैंडल बना, पिछले कई दिनों से स्टॉक एक रेंज बना के ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अब सवाल आ रहा है क्या स्टॉक में तेजी आएगा, गिरावट आएगा, तो अगर ऊपर बढ़ेगा टारगेट रहेगा, नीचे जाएगा तो क्या सपोर्ट लेवल रहेगा। सभी कंडीशन को इस वीडियो में क्लियरली हम समझने वाले हैं, तो इस वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखिए। दोस्तों Inox Wind को थोड़ा सा डिटेल में समझने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ वीकली टाइम फ्रेम पर। जब हम चार्ट को वीकली टाइम फ्रेम पर नोटिस कर रहे हैं तो देख सकते हो स्टॉक यहाँ पर जब स्टॉक यहाँ पर हाई लगा था, सॉरी लिस्टिंग के समय स्टॉक यहाँ पर वन ट्वेंटी टू, एक सौ बाईस रुपया, एक सौ तेईस रुपये के पास में था। Then clear गिरावट रहा था 2020 तक। 2020 के बाद स्टॉक में एक रैली शुरू हुआ और 2020 का मार्च अप्रैल महीने के बाद स्टॉक में तेजी का मूवमेंट शुरू हो गया। और इसी समय मैक्सिमम स्टॉक में जो है आपको पता है कोरोना की वजह से गिरावट आई तो उसके बाद में मैक्सिमम स्टॉक रिकवर किया और इसी तरह Inox Wind भी उसके साथ साथ रिकवर करता हुआ हमें देखने को मिला, राइट। और उसके बाद देखेंगे 38.6 का जो लेवल था उसको रेजिस्टेंस बनाया था और उसको ब्रेकआउट किया जाकर 2023 में। तो उसके बाद स्टॉक ने दो सौ एक सौ बाईस रुपये के इसने हाई लगा था और 122 के इसका ऑल टाइम हाई था, उसको भी स्टॉक ने ब्रेकआउट कर दिया 2026 में, राइट। तो काफ़ी समय तक यहाँ पर भी एक रेंज बना के ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। Then अब भी यानी कि 2-3 हफ्ते में स्टॉक ने उस यानी कि जो इसका ऑल टाइम हाई था उसको भी ब्रेकआउट करके ऊपर बढ़ता हमें क्लियरली दिखने को मिल रहा है। और अभी के लिए जो हमने मैंने आपको सपोर्ट लेवल दिखाया था ये वाला, क्या मैंने बोला था क्लियरली कि स्टॉक में अभी तक कोई गिरावट का सिग्नल नहीं है क्योंकि स्टॉक ऊपर सस्टेन कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास में, तो इसलिए संभावना अभी भी है स्टॉक में और भी तेजी का मूवमेंट बन सकता है। तो अगेन और एक सपोर्ट लेवल की बात करें तो 139 का रहेगा जो इसका रिसेंट है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर 163 का सपोर्ट आएगा, आप इसको भी फॉलो कर सकते हैं। तो टारगेट की बात करें, हमारे लिए पहला टारगेट, दूसरा टारगेट ऑलरेडी हिट हो चुका है एंड तीसरा टारगेट आपके सामने नजर आ रहा है 270, 270 का और नेक्स्ट रहेगा 293। तो यहाँ पर सभी कंडीशन को एक्सप्लेन कर लिया। इस वीडियो को लाइक करें। स्टॉक में बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है। वीडियो एजुकेशन पर्पज बनाया गया। धन्यवाद।